उत्तर प्रदेश में आज बजट पेश किया गया है। सभी को उम्मीदें थीं कि शिक्षा विभाग से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण बातों को इसमें सम्मिलित किया जा सकता है। इसी के अनुरूप भर्तियों के बारे में इस बजट में कुछ जिक्र किया गया है, जिसे आपको जानना बेहद जरूरी है। बात करेंगे उत्तर प्रदेश में लेखपाल भर्ती 2022 के लिए जो UP triple S C PET के कट ऑफ को जारी किया गया था। ये मामला माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट में चैलेंज किया गया था, जिसमें सुनवाई कंप्लीट हो चुकी है। क्या रहा इसके बारे में बात होगी। इसके अलावा जेबीटी यानी प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती को मंजूरी दे दी गई है राज्य सरकार के द्वारा। कहाँ की है ये भर्ती, इस पर बात होगी। साथ ही साथ ews यानी आर्थिक रूप से कमजोर अभ्यर्थियों के लिए जो 10% केंद्र सरकार के द्वारा आरक्षण का प्रावधान किया गया है, इसको बढ़ा करके 21% करने की मांग चल रही है। पूरा सभी खबरों को डिटेल में देखेंगे, अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। बात करेंगे पहली खबर से। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, उत्तर प्रदेश में आज यूपी का बजट पेश होना प्रस्तावित था। उसी के क्रम में अभ्यर्थियों को ये उम्मीदें थी कि रोजगार के मुद्दे पर और भर्तियों के मुद्दे पर कुछ बड़े ऐलान किए जा सकते हैं। आप देख सकते हैं जो बजट पेश किया गया है उसमें रोजगार के बारे में क्या कुछ जानकारी दी गई है। यहाँ पर यही सब बातें बताई गई हैं कि जो लगातार साढ़े चार लाख सरकारी नौकरियों की बात की जा रही थी उसको बजट में शामिल किया गया है। और साथ ही साथ ये भी बताया गया है कि बेरोजगारी की दर अट्ठारह प्रतिशत से घट करके मात्र दो दशमलव नौ प्रतिशत रह गई है, यानी बेरोजगारी बहुत कम हो गई है उत्तर प्रदेश में। इसके अलावा किस विभाग में पाँच वर्षों में क्या कार्रवाई की गई है और कितने रोजगार पैदा हुए हैं, इन सब के बारे में जानकारी दी गई है। वहीं सोशल मीडिया साइट्स पर एक अफवाह भी चल रही है। अफवाह है माध्यमिक शिक्षा आ, में शिक्षकों के पद को लेकर के। आप देख पा रहे होंगे मैंने हाईलाइट किया हुआ है, माध्यमिक शिक्षा में शिक्षक चयन हेतु साक्षात्कार समाप्त कर चालीस हज़ार चार सौ दो शिक्षकों का चयन एवं सात हज़ार पाँच सौ चालीस पदों का सृजन। यहाँ पर सोशल मीडिया साइट्स पर ये खबरें चल रही हैं कि चालीस हज़ार माध्यमिक शिक्षा में शिक्षकों के पद आने वाले हैं, जबकि ऐसा नहीं है। ये जो पद चयनित हो चुके हैं, मतलब जिस पर भर्ती कंप्लीट हो चुकी है, उसके बारे में जारी आ, ये बयान जारी किया गया है। और जो माध्यमिक शिक्षा में नए पद सृजित किए गए हैं उनकी संख्या है सात हज़ार पाँच सौ चालीस। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, अभी हाल ही में tgt pgt के पदों के लिए अधियाचन मांगे गए थे, जिस पर कार्रवाई तेज चल रही है। और माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के चेयरमैन के द्वारा अगले महीने यानी जून में नई tgt pgt भर्ती के बारे में प्रतिबद्धता भी जाहिर की गई थी। तो यही साढ़े सात हज़ार पद लगभग हो सकते हैं, जिसमें tgt pgt के पदों पर नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया जा सकता है। चालीस हज़ार जो पद सोशल मीडिया साइट्स पर चल रहे हैं, इन पर भर्ती कंप्लीट हो चुकी है। मात्र साढ़े सात हज़ार पद ऐसे हैं जिस पर नई भर्ती आने की उम्मीद है जून माह में। वहीं बहुत से अभ्यर्थियों को ये भी उम्मीद थी कि प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती के बारे में भी कुछ यहाँ पर बातें की जा सकती हैं, लेकिन आज के बजट में प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती को लेकर के कोई भी चर्चा नहीं की गई है। आगे का रोड मैप क्या है, कितने पद सृजित किए गए हैं, क्या हुआ है, पाँच वर्षों में कैसे कार्रवाई की गई है, इन सब के बारे में कोई भी जिक्र आज के बजट में नहीं किया गया है। चलिए बढ़ते हैं दूसरी खबर की तरफ। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, उत्तर प्रदेश में यूपी ट्रिपल एस सी पेट के आधार पर जो कट ऑफ जारी करके लेखपाल भर्ती 2022 के लिए 19 जून की परीक्षा यूपी ट्रिपल एस सी आयोग के द्वारा तिथि निर्धारित की गई थी, जिसमें पदों के सापेक्ष 30 गुना अभ्यर्थियों को कॉल किया गया था। इसी के क्रम में एक कॉमन कट ऑफ निर्धारित करने के लिए माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट में एक याचिका दायर की गई थी, जिसकी आज दिनांक 26 मई 2022 को सुनवाई कंप्लीट हो चुकी है। माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इस केस को खारिज कर दिया है। जैसा कि सुबह के वीडियो में मैंने आप सभी को हिंट दिया था कि इस केस में कुछ भी होने को नहीं बचा है, इस वजह से क्योंकि पहले जहां आयोग ने 15 गुना अभ्यर्थियों को कॉल करने की बात की थी, अब 30 गुना अभ्यर्थियों को कॉल कर लिया है। तो अब एक तरीके से देखा जाए तो सफिशियंट कैंडिडेट्स को कॉल किया गया है। इस प्रकार से आप देखेंगे ये भी मांग उठाई जा सकती है कि जो आ, किसी भी साक्षात्कार में यानी इंटरव्यू में तीन गुना अभ्यर्थियों को कॉल किया जाता है तो वहां पर भी एक कॉमन कट ऑफ की मांग की जा सकती थी। तो ये सभी चीज़ें तय करने का अधिकार आयोग के पास ही है और माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इसी अधिकार के तहत यूपी ट्रिपल एस सी के फेवर में फैसला सुनाते हुए जो कट ऑफ जारी करते हुए 30 गुना अभ्यर्थियों को कॉल किया गया है उसके लिए सूटेबल माना और इस केस को खारिज कर दिया है। यानी कॉमन कट ऑफ नहीं होगा, यूपी ट्रिपल एस सी आयोग ने जो कट ऑफ जारी किया है उसे ही सही ठहराया गया है। अब इससे स्थिति स्पष्ट हो गई है कि यूपी ट्रिपल एस सी आयोग के द्वारा जो लेखपाल 2022 की मुख्य परीक्षा 19 जून को होना प्रस्तावित है वो अपने नियत समय पर ही होगा। दोस्तों, अगर आप लेखपाल भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो वर्ष 2015 में जो लेखपाल की दो भर्तियां हुई थी उसके पेपर का कंप्लीट सोल्यूशन आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आप उन दोनों पेपर को जरूर देख लीजिएगा, आपको पेपर के पैटर्न को समझने में काफ़ी मदद मिल जाएगी। हरियाणा में प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती को जेबीटी कहा जाता है। वहां पर जेबीटी के पदों की घोषणा की गई है। आप स्क्रीन पर आर्टिकल देख पा रहे होंगे। प्रदेश में 10 साल बाद भरे जाएंगे जेबीटी के आठ सौ छियानवे पद, कुल दो हज़ार तीन सौ छप्पन शिक्षकों की भर्ती होगी। प्रदेश में जल्द ही हरियाणा और मेवात काडर में दो हज़ार तीन सौ छप्पन शिक्षकों को की भर्ती होगी। सरकार ने इसकी मंजूरी दे दी है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, केंद्र सरकार ने ews यानी आर्थिक रूप से कमजोर अभ्यर्थियों के लिए 10% आरक्षण का प्रावधान किया था। दिनांक 25 मई 2022 को एक न्यूज आर्टिकल प्रकाशित हुई है, जिसके अनुसार अभ्यर्थियों के द्वारा अब 10% आरक्षण को बढ़ा करके 21% आरक्षण ews कोटे के लिए करने की मांग अभ्यर्थियों ने रखी है। यहाँ पर देख सकते हैं, ews का कोटा 21% करने की मांग। गरीब सवर्णों को केंद्र व राज्य सरकार की ओर से दिए जा रहे 10% आरक्षण के कोटे को 21% किए जाने की मांग को लेकर के ब्राह्मण समाज और अग्रवाल समाज के प्रमुख लोगों ने एसडीओ अनूप सिंह को प्रधानमंत्री व मुख्यमंत्री के नाम अलग-अलग ज्ञापन सौंपे हैं। ब्राह्मण समाज के तहसील अध्यक्ष अशोक शर्मा, ब्राह्मण समाज हिंडौन के अध्यक्ष वासुदेव शर्मा और अग्रवाल समाज के अध्यक्ष ईश्वर लाल खरेटा वालों ने बताया कि देश में वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के अनुसार 16% ब्राह्मण, 8% राजपूत, 7% वैश्य, 4% जैन, 20% मुस्लिम और 14% अन्य समाज के लोग सामान्य वर्ग में आते हैं। इन सभी के लिए केंद्र सरकार ने 10% आरक्षण का कोटा निर्धारित किया हुआ है, जो पर्याप्त नहीं है।
देश में उक्त जातियों के उनहत्तर प्रतिशत लोग सामान्य वर्ग में शामिल हैं, जबकि केंद्र सरकार की ओर से इन जातियों को महज 10 प्रतिशत आरक्षण दिया जा रहा है। प्रधानमंत्री जी से मांग की गई है कि उक्त आरक्षण की सीमा 10 प्रतिशत से बढ़ा करके 21 प्रतिशत कर दी जाए। अगली खबर है राजस्थान की। राजस्थान के शिक्षा मंत्री के द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। शिक्षा विभाग में अगले साल तक नब्बे हज़ार भर्तियां होंगी, खुलेंगे 2000 इंग्लिश मीडियम स्कूल, और ये कहा है डॉक्टर बी डी कल्ला जी के द्वारा। ठीक है, आप स्क्रीन पर देखिए, शिक्षा विभाग ने अगले एक साल में प्रदेश में 2000 Mahatma Gandhi English medium school खोलने का लक्ष्य तय किया है। अगले एक साल तक नब्बे हज़ार से ज़्यादा शिक्षकों की भर्तियां भी की जाएंगी। शिक्षा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला की अध्यक्षता में सचिवालय में विभागीय समीक्षा बैठक में यह बातें सामने आई हैं। बैठक में कल्ला ने बताया कि राजस्थान के सरकारी स्कूलों में अंठानवे लाख से अधिक नामांकन हुए हैं, लेकिन हम नामांकन का लक्ष्य एक करोड़ तक पहुंचाना चाहते हैं। वर्ष 2023 शैक्षणिक सत्र शुरू होने से पहले हम गांवों और शहरों में 2000 इंग्लिश मीडियम स्कूल खोलने के प्रयास कर रहे हैं। इन स्कूलों के लिए 10,000 शिक्षकों की भर्तियां करने के लिए कवायद तेज होगी। आगामी दिनों में भर्तियों की संख्या और बढ़ेगी। विभाग में दिसंबर 2018 तक चौंसठ हज़ार सात सौ छह पदों पर नियुक्तियां दी जा चुकी हैं, जबकि चौबीस हज़ार नौ सौ छाछठ पदोन्नतियां भी दी गई हैं। शिक्षा विभाग ने में चौरानवे हज़ार चार आठ सौ पैंतालीस पदों की भर्ती प्रक्रिया अधीन है। प्रारंभिक शिक्षा के अंतर्गत साढ़े पंद्रह हज़ार पदों पर जिला परिषदों के माध्यम से इस महीने में नियुक्तियां कर दी जाएंगी। ये जो प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती चल रही है, जो कि पहले माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के द्वारा फैसला दिया गया था, जिसमें बी एड अभ्यर्थियों को शामिल ना करने के लिए यहाँ पर फैसला दिया गया था, उसी की भर्ती की बात की जा रही है। ये थी आज की कुछ प्रमुख खबरें। आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।